हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं Mix Veg Masala Pulao. ये देखने में कितने बढ़िया लग रहे हैं और खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी हैं। और घर में कभी-कभी हमारी थोड़ी सी सब्ज़ी बच जाती है, उससे हम इसे आराम से बना सकते हैं या फिर आप इसमें अपनी मनपसंद कोई भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में चार से पाँच चम्मच ऑयल डालेंगे। मैं यहाँ सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो ऑयल या घी भी ले सकते हैं। अब हम कुछ साबुत मसाले लेंगे, जैसे एक तेज़ पत्ता, एक छोटी चम्मच जीरा, एक हरी इलायची, एक मोटी इलायची, दो लौंग और आठ से दस काली मिर्च लेंगे। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें ये सब डाल देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चुटकी हींग और इसे भी भून लेंगे साथ ही। अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जो हमने स्लाइसेस में काट लिया है, थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधी उड़द दाल की बड़ी जिसे हमने थोड़ा सा टुकड़ों में तोड़ लिया है, इसे भी इसके साथ ही भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ और एक चम्मच हम इसमें अदरक बारीक कटा हुआ डालेंगे। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। इन सबको हम अच्छा सा ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप फूल गोभी जो हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है और एक छोटी गाजर जिसे हमने इस तरह से पीसेस में काट लिया है। दो मीडियम साइज़ के आलू जिसे हमने स्लाइसेस में काट लिया है और आधा कप मटर। इन सबको हम डालकर अच्छे से भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन चला जाए। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच सौंफ का पाउडर डालेंगे और एक चम्मच ही हम इसमें बिरयानी मसाला डाल रहे हैं। अब हम इसमें एक हरी मिर्च डाल रहे हैं जिसे हमने टुकड़ों में इस तरह से काट लिया है। इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे मसालों को। अभी से ही सौंफ और मसाले की बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अब हम इसमें 10 से 15 ये सोयाबीन की वड़ी डालेंगे जिसे हमने पहले से ही उबाल के रखा है और एक टमाटर, एक या दो टमाटर इस तरह से जो हमने स्लाइसेस में काट लिया है और एक नींबू जो हमने इस तरह से स्लाइसेस में काट लिया है वो भी इसमें डाल देंगे। अगर आपको नींबू के छिलके का फ्लेवर या नींबू का फ्लेवर बहुत ज़्यादा पसंद ना हो तो आप लेमन वेजेस ना डालें या नींबू के वेजेस, आप उसकी जगह सिर्फ नींबू का रस डाल दें। अब हम इसमें पानी डालेंगे। यहाँ मैं दो cup plus one fourth cup से थोड़ा सा कम पानी डालूंगी क्योंकि मैंने एक कप चावल यूज़ करूँगी तो मैं यहाँ पर सवा दो कप पानी डाल रही हूँ क्योंकि जो गोभी और आलू डालेंगे वो भी थोड़ा सा पानी एब्जॉर्ब करेंगे। अब हम इसमें उबाला आने देंगे।
और जैसे ही इसमें उबाला आ जाएगा, हम इसमें ये एक कप भीगे हुए चावल डालेंगे। ये बासमती चावल हैं जो मैंने आधा घंटा पहले भिगो दिए थे, इसमें डाल देंगे। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और इन दोनों को हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि चावल हमारे टूटे ना। और जैसे ही इसमें अच्छा सा उबाला आ जाएगा, अब हम इसे ढक देंगे और ढक करके हम इसे पकने देंगे। तकरीबन पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। हम इसे एक बार ढक्कन हटाकर थोड़ा सा चला लेंगे। हम इसे हल्के हाथों से ही चलाएंगे। अभी इसमें थोड़ा सा पानी है तो हम इसे वापस ढक्कन ढक देंगे और फिर से हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे। और पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ऐसे ही रहने देंगे ढका हुआ दस मिनट तक। और दस मिनट बाद हम इसका ढक्कन हटाकर देखेंगे। ये देखिए हमारे मिक्स वेज पुलाव बन कर के तैयार हैं। ये बहुत ही बढ़िया और टेस्टी लग रहे हैं और बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो अब हम इसे गर्मा गर्म या तो बुरानी रायता या फिर अपनी पसंद का रायता से आप इसे सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, तो आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और पास ही लगी बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आप हमारा कोई भी नया वीडियो मिस ना करें। Thanks for watching.